बात करो, कितना शोर है, तुम इतना शोर कैसे कर सकते हो, मैं सोने की कोशिश कर रहा था क्या कर रहे हो नो बिटा, इतना शोर क्यों मच रहा है डोरे मौन हमारे पडोसियों के घर रेनोवेशन चल रहा है, ये काम ऐसे ही चलेगा क्या, पर डोरे मौन मैं तो सोच रहाता है कि थोड़ी दिर पढ़ाई कर लू क्या सच कह रहे हूँ, हाँ सच कह रहा हूँ, तुम्हें है हरान होने की जरूरत ही है आइडिया, मैं शिजुका के घर चला जाता हूँ यहाँ तो बहुत जादा शोर हो रहा है हमारे पड़ोसी नया स्टीरियो लेकर आए है और सुबह से वो नौन स्टाप चल रहा है बहुत शोर हो रहा है शिजुका भी हमारी तरह ही शोर से परिशान है हाँ मैं हूँ जियान, मैं हूँ बड़ा ताकत्वर मेरा गला है बहुत सुरीला, मेरी आवार यहाँ पर भी पहुत शोर है हाँ अब हमें कहा जाना चाहिए आपको परिशान करने के लिए माफी चाहते हैं हम अखबार इकठा कर रहे हैं कितना शोर है इस शहर में तो हर तरफ शोर ही शोर है बादर बहुत ही शान्त और सुन्दर होते हैं मुझे पता है, मेरे पास इक बहुत अच्छा इडिया है तुम क्या करने की सोच रहे हो नोबिता वहाँ देखो बादलो के उपर हाँ, वहाँ ठीक रहेगा अच्छा डोरे मॉन ये बताओ कि क्या तुम्हारे पास एक क्लाउट पिक्सिंग यास नहीं है हाँ, वो बिल्कुल है क्लाउट पिक्सिंग यास ये तो बड़ा मज़ेदार है क्या आप ये पूरी तरह दयार है ये तो बहुत अच्छा है वाँ ये बादल तो आगे बड़ी नहीं रहा क्लाउट पिक्सिंग यास ने इस बादल को ज़्यादा भारी बना दिया है इसलिए वो हवा से आगे नहीं बड़ेगा ये देखो लो पिता ओ शुदुका कितना अच्छा लग रहा है बताओ मेरा मिस्टर क्लाउट कैसा है चलो उस पहाड़ी पर चड़ते हैं कितना सुन्दर है हाँ बहुत सुन्दर है कितना अच्छा लग रहा है ये तो सुर्ट जैसा है ये कॉटन कैंडी लग रही है चलो अब हम मिलकर मस्ते करते हैं ये कितना अच्छा एसास है कितनी शान्ती है कितना अच्छा लग रहा है हाँ ये स्वर्ग जैसा है आइडिया क्योंना हम मिलकर इसे एक असली स्वर्ग में बदा दे क्या कहा असली स्वर्ग में बदलेंगे क्या तुम्हें ये असली स्वर्ग नहीं लगता नोबिता हाँ पर थोड़ा खाली है हम थोड़ा क्रेटेव हो के से और अच्छा बना सकते हैं मैं चाहता हूं कि यहां पर इस सुन्दर सा तालाब हो मैं सिमट क्या पहारी के उपर एक महल हो तो बहुत अच्छा होगा ओटमाटिक कंस्ट्रक्शन मशीन ये मशीन कोई भी चीज बहुत आसानी से बना सकती है लो अभी देख लो इसके लिए पहाडी की उपर वाली जगा ठीक है मैं अभी घर जाके आई फिर मिलेंगे अरे हाँ मैं भी कुछ काम भूल गया था मैं चला ये दोनों मिलकर आखिर करने क्या वाले है मज़ेदार जिंदगी के लिए खाना ज़रूरी है हमारे पास धेरो स्नैक सोने चाहिए भूक लगेगी तब यही तो खाएंगे अगर हम स्वर्ग में भी भूके रहेंगे तो फिर जीने का मज़ा कैसे आएगा नोबिता ये कॉस्च्यूम मैंने बिछले सार ड्रामा में पहनी थी तुम बहुत सुनने लग रही हो क्या सच कह रहे हो नोबिता हाँ अब चलते है वाँ ये स्वर्ग भी कितनी अच्छे जगा है वाँ वो देखो हमारा महल कितना अच्छा है अब हम मूट में आ गए वाँ यहाँ पर कितना अराम है ये बोल किस ते फैकी तुम पानी से नीचे की तरफ देख सकते हो देखू तो जियान और सुनियो हमारा बादल नीचे सरग गया है अरे वो बॉल कहां चली गई अरे वो देखो वो तो नोबिता है ये लो अपनी गंदी बॉल क्याच करो तुम्हारी इतनी हिम्मत नोबिता तुम वहाँ पर बादलों में क्या कर रहे हो नोबिता तुम ज्यादा मत बनो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा अरे फ्रिज खाली है ये ज़रूर नोबिता का काम होगा हलो आंटी आई नोबिता ने बादल के उपर से हम पर बॉल भेगी उसने हमें खाली मैदान में खेलते वक बहुत तंग करा और जब हमने उससे कहा कि हमें भी बादल पर आने दो तो उसने मना कर दिया आंटी हमें नहीं लगता कि ये सही है कि वो सिर्फ अपनी भलाई के बारे में सोचे इस नोबिता का क्या करो मेरी तो कुछ समझ नहीं आता है नोबिता अब दोबारा से ये क्या हो गया डोरे मौन नोबिता, मेरी आवाज आती है, अभी इसी वक्त मीचे आजाओ मॉम तो बहुत गुस्से में है नोबिता भयानक लग रही है मेरे खयाल से हमें घर चलना चाहिए हाँ, घर चलते हैं, लेकिन मुझे यहाँ बहुत मज़ा आया मुझे भी मुझे दर दो रहा है, बिचारा नोबिता हेई डोरेमोन जियान और सुन्यो हेई डोरेमोन, जाओ और जाकर एनिवेर डोर ले आओ, अब हम भी उस बादल पर जाएंगे हाँ, बिलकुल सही क्या, पर क्या तुम नहीं चाहते हो अच्छा ठीक है जियान याहू मज़ा गया वाँ, कितनी बड़िया जगा है, यहाँ पर एक पूल है और आराम करने की जगा भी है क्यों ना, इसे हेविन्स प्लेग्राउंड बुलाएं और इसे अपने पास रख लेते हैं हाँ, सुनो, अरे चुमास मज़े से दोप नहीं आ रही है अरे मैं कहती हूँ, कपड़े सूख नहीं रहे, जल्दी कुछ करो यह तो जाँ बताती हूँ, इन बातों का क्या करोगे मैं नहीं बता की क्या करना है चलो भागो सुनियो मैं तो समझता है ता सुर्ग में शान्ती होगी पर यहां पर तो और भी जादा शोर है अरे रुक जो, का बात रहे हूँ, यह रुको पकड़ो, पकड़ो, पकड़ो यह सुर्ग में भी कितना शोर है